हेलो दोस्तों, तो आज हम समझेंगे कि Honing और Lapping दोनों में डिफरेंस क्या होता है। देखिए, सबसे पहला डिफरेंस तो आप दिमाग में रखें कि Honing मशीन जो है वो इंटरनल सरफेसेस को सरफेस फिनिशिंग अच्छी करने के लिए होता है। इंटरनल सरफेसेस किसके? सिलेंड्रिकल के। और जो हमारे पास Lapping है, Lapping किसी भी सरफेस को आप स्मूथ बना सकते हैं, चाहे वो नट हो, वॉशर हो, आप कोई भी फ्लैट सरफेस है उसको अगर आप क्लीन करना चाहते हैं, सरफेस फिनिशिंग अच्छी लाना चाहते हैं तो आप Lapping करेंगे। दोनों में ये मेन डिफरेंस हमारे पास आ जाता है। इसके अलावा भी कुछ डिफरेंसेस है, वो हम समझ लेते हैं इसके अंदर। तो हमारे पास क्या है purpose, to improve the geometry and, तो Honing सबसे पहले देख लें, to improve the geometry and surface finish of internal cylindrical surfaces. तो इंटरनल सिलेंड्रिकल सरफेसेस के लिए to achieve precise flatness, surface finish and dimensional accuracy, ये लाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे Lapping का। प्रोसेस दोनों में हमारे पास क्या है, मटेरियल रिमूवल प्रोसेस है। मटेरियल दोनों में रिमूव होता है, मटेरियल दोनों में रिमूव होगा। ओके, अब्रेसिव जो यूज होगा इसमें Honing स्टोन यूज होगा with abrasive like silicon carbide and aluminium oxide and diamond, ये हम यूज करते हैं। लेकिन इसके अंदर हमारे पास जो होता है वो लूज पार्टिकल हम यूज कर सकते हैं, लूज अब्रेसिव पार्टिकल। तो ये स्लरी के रूप में हो सकता है या पेस्ट के फॉर्म में हो सकता है। ये लाइक लिक्विड आपको मिल जाएगा, लिक्विड मिल जाएगा, लिक्विड जो है वो आप डाल के यूज कर सकते हैं अब्रेसिव की तरह। तो हमारे पास क्या है, टूल जो है इसके अंदर Honing स्टोन्स होता है, समटाइम्स Honing मैंड्रल्स होते हैं इसके अंदर, और इसके अंदर लैप होते हैं, लैप होते हैं जो हमारे पास सरफेस जो है आपको साफ साफ पिक्चर में आपको दिख जाएगा, इस तरह का लैप हमारे पास होता है। इसके अलावा हम रिलेटिव मोशन अगर देखें कि रिलेटिव मोशन कैसा होता है। देखिए, Honing मशीन के अंदर हमारे पास क्या होता है, वर्क पीस रुका होता है और हमारे पास जो है टूल मूव कर रहा होता है, वर्क पीस नहीं मूव करता, टूल मूव करता है। लेकिन अगर हम Lapping में देखेंगे तो Lapping में दोनों चीजें रिलेटिवली मूव करती हैं, वर्क पीस और हमारे पास ये लैप है, दोनों आपस में रिलेटिवली मूव करते हैं। ये मेन डिफरेंस इसके अंदर आ जाता है। इसके अलावा हमारे पास क्या है, इसके अलावा हमारे पास टिपिकली एप्लीकेशन जो है सिलेंड्रिकल बोर्स में हो गया, हाइड्रोलिक सिलेंडर्स में हो गया, प्रिसीजन बेयरिंग में हो गया। इसमें हमारे पास ऑप्टिक्स में, एरोस्पेस कंपोनेंट में, सेमीकंडक्टर वेफर्स में, ये सब हम यूज करते हैं। मटेरियल रिमूवल रेट जो है इसमें फास्टर है थोड़ा सा, इसमें स्लोअर है, इसमें थोड़ा धीरे धीरे टाइम लगता है Lapping करने में। मटेरियल रिमूवल डेप्थ जो है वो moderate to achieve geometric and functional improvement, तो हमारे पास मॉडरेट है, दोनों में मॉडरेट मिनिमल है, इसमें मॉडरेट है, इसमें मिनिमल, मतलब कम से कम आप जो है मटेरियल रिमूव करते हो। इसमें हीट जनरेशन जो है वो मॉडरेट हीट जनरेशन है, इसमें बहुत कम हीट जनरेशन होती है। तो हमारे पास Lapping हो रही है, धीरे धीरे हो रही है, बहुत फास्ट प्रोसेस होती नहीं है, इसलिए हीट जनरेशन बहुत कम होती है। कॉस्ट जो है generally more cost effective, cost effective है, ज्यादा हमारे पास कॉस्ट नहीं है ये, लेकिन इसमें मोर एक्सपेंसिव हो जाता है, थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है क्योंकि रिक्वायरमेंट बड़ी हो जाती है।
तो ये हमारे पास जो है डिफरेंस था Lapping और हमारे पास Honing में। I hope ये चीज आपको समझ आ गई होगी। अगर समझ आ गई है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और SSC JE RRB JE की तैयारी करना चाहते हो तो App जरूर Download करें। Thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे।